तो देखो प्यारे बच्चों यह वाला question basically इसमें कहा जा रहा है कि current caring loop कब stable equilibrium में होगा या क्या होगा यह हमें पता करना देखो अगर किसी loop की बात करोगे तो what is the meaning of equilibrium equilibrium जो word equilibrium है इसका मतलब क्या होता है तो अगर कोई लूप है अगर इस तरह से है यह देखो अगर इस तरह से मतलब क्या होता है कि अगर magnetic field magnetic magnetic field इधर है और area vector भी इसमें ऐसे है और area vector भी इसी की direction में है तो अगर तुम देखो uniform magnetic field में रखे हो तो forces पे 0 लगेगा ही बादार समझ में तो अगर तुम देखोगे इस टाइप के equilibrium को हम जब force भी जीरो और टार्ग भी जीरो हो और लेकिन अब इसे बात नहीं बात लिए एक और बात होती है बच्चों जो की है potential energy और area vector दोनों एक दूसरे से कॉइंसाइड थीटा जीरो है तो potential energy यू की value होती है माइनस M.B अपड़े होगे तो माइनस M.B तो अगर potential energy इस case में minimum होगी जो की होगी MB कॉस जीरो और यह potential energy माइनस MB है तो जो potential energy minimum है और इसको हम बोलते stable equilibrium इस टेबल इकलिवरियम तब होता है जब थीटा जीरो होगा आप इसको ऐसे भी तीरी डी से visualize कर सकते हो कि अगर एक करेंट करिंग क्वायल है ऐसे तो मैगनेटिक एरिया वेक्टर इदर है और मैगनेटिक मॉमेंट जो है M magnetic field भी अपना इधर ही है तो थीटा जीरो होगा दो मैगनेटिक मॉमेंट भी इदर होगा एरिया वेक्टर इदर होगा दूसरा orientation इसका है कि अगर current करिंग क्वायल है मैं पेना चेंज कर लेता हूं अगर current करिंग क्वायल है और इसी इसकेस में तुम देखोगे अगर सेम औरियेंटेशन में बदल दिया तो एरिया विक्टर इदर है और magnetic field इदर है तो इस केस में थीटा कितना जाएगा 180 डिग्री आजाएगा तो तिटा अगर 180 डिग्री आ कि यहां से भी और कौस itself म्क बोलते हैं अनिस्टेबल इकलिव बुरियर तो दो ऐसे में आ गया होगा तेक क्यां के युभाट